आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव आज हरियाणा में चुनाव प्रचार के दौरे पर हैं। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने चरखी दादरी ज़िले के दादरी विधानसभा में भाजपा प्रत्याशी सुनील संगवान के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। इसके बाद भिवानी विधानसभा के मेन चौक नंदगांव में पार्टी प्रत्याशी घनश्याम सराफ के समर्थन में जनसभा को संबोधित करेंगे। इसके अलावा बवानी खेरा विधानसभा के ग्राम मिलकपुर में भाजपा प्रत्याशी कपूर वाल्मीकि के समर्थन में जनसभा को संबोधित करेंगे। मध्य प्रदेश, राजस्थान और केंद्र सरकार के बीच कल श्रम शक्ति भवन नईदिल्ली में पार्वती काली सिंध चंबल ईआरसीपी लिंक परियोजना के संबंध में त्रिपक्षीय समीक्षा बैठक हुई। इसमें केंद्रीय जल शक्ति मंत्री सीआर पाटिल, प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा सहित केंद्र और राज्य सरकारों के वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा है कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के नेतृत्व में देश में नदी जोड़ो अभियान पर काम चल रहा है। इसी दिशा में मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच पार्वती काली सिंध चंबल ईआरसीपी लिंक परियोजना पर बड़े पैमाने पर कार्य किया जा रहा है। केंद्र सरकार के सहयोग से दोनों राज्यों ने 20 वर्ष पुराने विवाद का हल निकाल लिया है और शीघ्र ही इस परियोजना के सकारात्मक परिणाम दिखेंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने आशा व्यक्त की कि आने वाला समय मध्य प्रदेश और राजस्थान राज्यों के लिए अद्वितीय रहने वाला है। राजस्थान के मुख्यमंत्री श्री शर्मा ने बताया कि परियोजना का मेमोरेंडम ऑफ़ एग्रीमेंट अनुबंध होने वाला है। केंद्र में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के तीसरे कार्यकाल के पहले सौ दिन पूरे हो गए हैं। इन सौ दिनों के दौरान विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय प्रगति देखने को मिली है। आदिवासी बाहुल्य बालाघाट ज़िले में इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी तेज़ी से विकसित हुआ है। बालाघाट में सड़क, बड़े पुल, ओवरब्रिज, रेल कनेक्टिविटी में काफ़ी प्रगति देखने को मिली है। ज़िले के लोगों को आवागमन, रोज़गार सहित अन्य सुविधाओं का काफ़ी लाभ मिल रहा है। व्यापारियों सहित अन्य शहरी और ग्रामीण अंचलों के लोग एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करने में कोई परेशानी नहीं हो रही है। वहीं बेरोजगारी दूर करने में बड़े उद्योग धंधों का विस्तार किया जा रहा है।
ये बालाघाट जिला आदिवासी जिला है, पिछड़ा हुआ था बहुत पहले से, मगर आज के डेट में तीन बार जो गवर्नमेंट थ्री जीरो आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के मार्गदर्शन में देश देश में जिस तरह विकास हो रहा है और यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर जो आप देखेंगे तो रेलवे ब्रिज जो काफ़ी सालों से रुके थे वो उन पे काम हो रहा है। सड़कों का जाल तेजी से विकसित हो रहा है कि अभी हमारे यहाँ से पूरे जिले से तीन तीन बड़े हाईवे जो काम चालू है और लगातार बन रहा है, आने वाले दो तीन साल में पूरी तरह प्रोजेक्ट रेडी हो जाएँगे तो बालाघाट की छवि पूरे देश में अलग दिखेगी।
रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव के एक दिन पहले आज सागर में बुंदेलखंड हैकेथॉन 2024 नए विचारों का उत्सव कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। MP industrial development corporation MPIDC और आईएम ग्लोबल की पहल पर यह हैकेथॉन बुंदेलखंड में नए विचारों और उद्यमशीलता को बढ़ावा देने के लिए आयोजित की गई है। हैकेथॉन में 600 से अधिक स्टार्टअप ने प्रविष्टियाँ भेजी थी, जिसमें से 60 सर्वश्रेष्ठ स्टार्टअप फाइनल में पहुँचे हैं। सागर संभाग की चुनिंदा समस्याओं पर स्टार्टअप द्वारा समाधान प्रस्तुत किए जाएँगे। नवीन तकनीकी समाधान जो बुंदेलखंड और मध्य प्रदेश के समावेशी विकास को बढ़ावा देंगे। हैकेथॉन में प्रथम पुरस्कार एक लाख इक्यावन हज़ार रुपये रखा गया है। इस बीच क्षेत्रीय औद्योगिक सम्मेलन को लेकर तैयारियाँ अंतिम दौर में हैं। अब बात मौसम की। प्रदेश में एक बार फिर से बारिश का दौर शुरू हो गया है। आज सुबह से भोपाल में हल्की बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने आज जबलपुर, सागर समेत 16 जिलों में तेज बारिश की संभावना जताई है। कल भोपाल, इंदौर समेत प्रदेश के 21 जिलों में बारिश हुई। मौसम विभाग ने बताया कि अगले 24 घंटे में बैतूल, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, झाबुआ, धार, मऊगंज, अनूपपुर, उमरिया, डिंडोरी, कटनी, जबलपुर, छिंदवाड़ा, मंडला और सागर जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।